एक आरोप और 18 परसेंट टूट गया, यह शेयर इक्यानवे रुपए पर आ गया भाव, साल भर में चढ़ा था 200 परसेंट से ज्यादा Transformers Rectifiers India share, Transformers and Rectifiers India के शेयर की कीमत गुरुवार के सत्र में 18 परसेंट से अधिक गिर गई। शेयर की कीमत इक्यानवे दशमलव सात शून्य रुपये पर आ गई। इसके पीछे एक बड़ी वजह है। वजह यह है कि गुजरात एनर्जी ट्रांसमिशन कॉरपोरेशन अब Transformers and Rectifiers India के साथ अगले तीन साल तक साथ में कारोबार नहीं करेगी। इसके पीछे material dispatch clearance certificate MDCC में गड़बड़ी को बताया गया है। इस बीच Transformers and Rectifiers India के शेयर में बड़ी गिरावट आई है। कंपनी ने क्या कहा? कंपनी ने एक एक्सचेंज फाइलिंग में कहा कि उसे 13 जुलाई 2023 को गेटको से स्टॉप डील नोटिस मिला था, जिसे 19 जुलाई 2023 को पद द्वारा फिजिकली प्राप्त किया गया था और गेटको ने कंपनी के साथ तीन साल की अवधि के लिए कारोबार बंद करने का फैसला किया है। कारोबार इस आधार पर बंद किया गया क्योंकि कंपनी ने कथित तौर पर कुल 29 ट्रांसफार्मर और एक रिएक्टर की सप्लाई के लिए दिए गए कॉन्ट्रैक्ट के तहत कंपनी द्वारा आपूर्ति किए गए कुछ ट्रांसफार्मर से संबंधित फर्जी एमडीसीसी जमा किया था। हालाँकि कंपनी इस आरोप के खिलाफ अपनी स्थिति का बचाव करने और इस मामले को सुलझाने के लिए आवश्यक कार्रवाई कर रही है। कंपनी के शेयर तकनीकी मोर्चे पर ट्रेंडलाइन डेटा के अनुसार स्टॉक की कीमत साल भर में दो सौ ग्यारह दशमलव नौ शून्य परसेंट बढ़ी है। एंजेल वन के equity technical derivative analyst Rajesh Bhosle ने कहा, स्टॉक तेजी की प्रवृत्ति में था, हालाँकि आज हम ओपनिंग में एक मजबूत अंतर देख रहे हैं और कीमतें पहले से ही 17 परसेंट नीचे हैं। ऐसे में शेयर खरीदने से अभी बचना चाहिए।